Ahmedabad to Mumbai via N H forty eight. Total distance है 521 किलोमीटर और टोटल टाइम लगेगा करीब 10 घंटे। और वहीं अगर ट्रेन से जाते हैं तो करीब सात से आठ घंटे, और वो डिपेंड करेगा ट्रेन के टाइम पर कितना लेट है या कितना जल्दी चलता है। ये सब चीज़ें तो बहुत से लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी मैं इसको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अब केवल दो घंटे में आप अहमदाबाद से मुंबई तक पहुँचने वाले हैं। वो कैसे? भारत का पहला बुलेट ट्रेन। जी हाँ, भारत कुछ ही महीनों के बाद अपना खुद का बुलेट ट्रेन इंडिया में चलाने जा रही है, वो भी अहमदाबाद से मुंबई तक। आइए इसके बारे में पूरी डिटेल से जानते हैं, क्या है प्रोजेक्ट, कितना काम हुआ है और कब तक चलने की उम्मीद है। इंडिया में बुलेट ट्रेन की स्पीड होने वाली है 320 किलोमीटर पर आवर और पहला जो रूट है अहमदाबाद से लेकर मुंबई तक करीब 508 किलोमीटर केवल दो घंटे में। इन सभी के बीच में आने वाला है 24 रिवर ब्रिज, यानी कि 24 जगह नदी पर ब्रिज बनाया जाएगा और इसके साथ ही 28 स्टील के ब्रिज बनने वाले हैं। साथ ही साथ सात माउंटेन टनल को चीरते हुए आगे जाएगी ये बुलेट ट्रेन। इसके साथ ही सात किलोमीटर अंडर सी यानी समुद्र के अंदर सात किलोमीटर टनल में चलने वाली है और साथ ही साथ टोटल बारह स्टेशन पर ये बुलेट ट्रेन रुकेगी। जिन सभी स्टेशनों पर ये बुलेट ट्रेन रुकेगी उन सभी पर आपको हर एक स्टेशन पर इंडियन कल्चर दिखाई पड़ेगा, वर्ल्ड क्लास की इंजीनियरिंग और फिर इंडिया का फ्यूचर प्रेजेंट करने वाला है ये बुलेट ट्रेन। सबसे पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन साबरमती बनकर पूरी तरह से तैयार हो चुका है। जैसा कि हमने बताया कि भारतीय परंपराओं की हिसाब से सभी स्टेशन को बनाया जा रहा है, तो इस स्टेशन पर आपको गांधी जी द्वारा डांडी यात्रा करते हुए दिखाई पड़ेंगे। साथ ही साथ Sabarmati multi modal transport hub बनने जा रहा है, वो कैसे, चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर Ahmedabad electricity corporation metro station red line मिलेगी, जहाँ से आप यात्रा कर सकते हैं मेट्रो के द्वारा। इसके अलावा BRTS Sabarmati power house bus stop, AMPS power house bus stop और साथ ही साथ वेस्टर्न रेलवे का साबरमती रेलवे स्टेशन और दिल्ली लाइन से कनेक्ट करने वाला साबरमती रेलवे स्टेशन और अब हाई स्पीड रेलवे स्टेशन यानी बुलेट ट्रेन स्टेशन। इतना सारा ट्रांसपोर्टेशन एक साथ एक ही जगह, इसीलिए तो कहा गया है Sabarmati multi modal transport hub. जैसा कि मैंने बताया कि अहमदाबाद से लेकर मुंबई तक टोटल 12 बुलेट ट्रेन स्टेशन बन रहे हैं और 2026 तक इस पर बुलेट ट्रेन दौड़ने भी लगेगी। और साथ साथ ये जो प्रोजेक्ट है अहमदाबाद टू मुंबई कंप्लीट होने के बाद पूरे देश में, पूरे भारत में सैकड़ों स्टेशन उसी तरह से बनना स्टार्ट हो जाएंगे। बस अभी तो शुरुआत है, आगे आगे देखते जाइए क्या क्या होता है। चलिए अब हम इस वीडियो में लेते हैं स्टॉप। और भी अपडेट जानना चाहते हैं बुलेट ट्रेन के बारे में तो अभी सब्सक्राइब कर लो। जय श्री राम।